गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं शरद यादव आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Glance Academy पर। दोस्तों, इस सीरीज में हम लोग कवर कर रहे थे घटना चक्र 2023 की लेटेस्ट सीरीज को, और जिसके अंतर्गत हम लोग कवर कर रहे हैं बायोलॉजी सेक्शन को। बायोलॉजी सेक्शन में हम लोगों ने लगभग 8 से 9 क्लासेस कंप्लीट कर ली हैं और आज ये क्लास नंबर 10 होगी, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे ह्यूमन बॉडी के पाचन तंत्र के बारे में। इससे पहले हम लोगों ने एस्केलेटन पद्धति को पढ़ा कि मानव का कंकाल तंत्र कैसे होता है, मांसपेशियां कैसे होती हैं, कौन-कौन सी हड्डियां कहां-कहां पे देखी जाती हैं, हड्डियों के बीच में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है और मांसपेशियों के बीच में कौन सा प्रोटीन, ये सभी चीजें हम लोगों ने डिस्कस की थी पिछली क्लास में। अगर अभी तक आप लोगों ने वो सारी क्लासेस डिस्कस की हुई नहीं देखी हैं या उसे स्टडी नहीं किया है तो प्लीज़ पहले उन्हें स्टडी कर लीजिएगा, ताकि उसके बाद आपको पाचन तंत्र की प्रक्रिया समझ में आ सके। तो इसलिए प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पर आपको UPPCS RO ARO Ghatnachakra 2023 के नाम से एक प्लेलिस्ट में वीडियो मिलेगी, जहां पे बायोलॉजी सेक्शन होगा, वर्ल्ड ज्योग्राफी होगा और Indian Geography, ये तीनों ही सीरीज चलाई जा रही हैं जिसकी रेगुलर क्लासेज आ रही हैं। तो आप लोग प्लीज उसे वॉच करिए, विजिट करिए, ताकि आपकी तैयारी और बेहतर हो सके। और साथ ही साथ एक इन्फॉर्मेशन दूंगा कि अगर आप लोग इसकी PDF लेना चाहते हैं तो टेलीग्राम, अ, सॉरी WhatsApp नंबर पे मैसेज करके वहां से आप PDF की पूरी प्रोसीजर लेके आप PDF ले सकते हैं, जिस WhatsApp नंबर को हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा रखा है। और साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जहां पे हर प्रकार की update, class update, video update और PDF, टेस्ट सीरीज, ये सभी चीजें वहां पे प्रोवाइड की जाती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हमारा टॉपिक है पाचन तंत्र पढ़ने का, तो शुरू कर लेते हैं पाचन तंत्र और देखते हैं पाचन की क्रिया कहाँ से शुरू होती है, हमारे पेट में या हमारे बॉडी में। तो देखते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है, विभिन्न भौतिक व रासायनिक क्रियाओं और एंजाइम की सहायता से भोज्य पदार्थों को सरल, छोटे और घुलनशील अणुओं में बदलना पाचन कहलाता है। अर्थात कि सरल का मतलब क्या हो गया, हम जो रोटी सब्जी खाते हैं या दाल चावल खाते हैं या नॉनवेज खाते हैं, चिकन मटन खाते हैं, बिरयानी खाते हैं, जो भी चीज़ हम खाते हैं, फ्रूट्स वगैरह, उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में हमारे कौन तोड़ता है, हमारे दांतों के माध्यम से चबा के उसे तोड़ते हैं और उसे ऐसा बनाते हैं कि वो हमारे जल में, बॉडी में घुलनशील हो जाए। तो ऐसे क्रिया को बदलने के लिए जो पाचन कहलाता है, जिसमें हमें कुछ रासायनिक क्रियाएं करनी होती, भौतिक क्रियाएं करनी होती और कुछ एंजाइम की भी सहायता लेनी पड़ती है। और ये एंजाइम हम बॉडी में स्वतः बनाते हैं, यानी हमारी जो बॉडी है वो अपने आप बनाती है, हमें कोई बाहर से एंजाइम खाने की आवश्यकता नहीं होती है। जैसे भोजन करने, पचाने, पचे हुए पदार्थों का अवशोषण करके इन्हें रुधिर में पहुंचाने तथा शेष निरर्थक पदार्थ का मल के रूप में परित्याग करने में शामिल सभी अंग पाचन तंत्र कहलाते हैं। मतलब क्या हो गया, कहने का मतलब हो गया कि आप जो भी भोजन कर रहे हैं उसको भोजन करने के बाद पचाने की क्रिया करना, और फिर पचाने के बाद जो कुछ वेस्टेज मटेरियल है जिसको आप सुबह सुबह बहा देते हो बाहर, तो पचे हुए पदार्थों का अवशोषण करने के बाद जब उसे ब्लड में पहुंचा दिया जाता है, उसका जो निरर्थक पदार्थ होता है उसे मल के रूप में परित्याग करने में जितने भी बॉडी ऑर्गन्स शामिल होते हैं वो सभी पाचन तंत्र कहलाते हैं। तो आप एक नज़र में देख सकते हो कि मुख से शुरू करके जहां पे आप भोजन को पेट में डालते हो और अपने एनस के माध्यम से परित्याग कर देते हो बचे हुए बेकार भोजन को। उस पूरी प्रक्रिया के दौरान आपको पेट भी देखने को मिलेगा, स्टमक हो गया, छोटी आंत, बड़ी आंत, उसके अलग-अलग पार्ट जिसमें इलियम, जेजुनम, सीकम, ये सारे पार्ट होंगे, मुख गुहा होगी, लार होगा, सलाइवा होगा, ये सभी चीजें किसमें आएगा? डाइजेस्टिव सिस्टम में आएगा, अर्थात कि अंग पाचन तंत्र में आएगा। पाचन तंत्र मुख से गुदा तक फैली एक लंबी आहार नाल यानी एलिमेंट्री कैनाल होती है। तो मैंने यही तो बताया कि मुख यानी जहां से हम भोजन को प्रवेश कराते हैं और गुदा अर्थात कि एनल जहां से हम पॉटी करते हैं या उस पूरी प्रक्रिया के माध्यम से। तो इससे संबंधित कुछ सहायक अंग भी होते हैं। मनुष्य के आहार नाल की लंबाई औसतन 8 से 10 मीटर तक होती है, यानी कि जो हमारी आंतें होती हैं उसकी लंबाई 8 से 10 मीटर। It means कि मैं मान के चल रहा हूं कि लगभग 3 से 4 मंजिला का मकान आप देख लीजिए, उतनी बड़ी आहार नाल हमारे बॉडी के अंदर होती है। लेकिन वो आहार नाल कुछ इस तरीके से छल्ले के रूप में इकट्ठा रहती है, जिससे हमें लगता है कि यार इतने छोटे से पेट में इतनी बड़ी आहार नाल एडजस्ट हो सकती है। जबकि हमारी खुद अगर हाइट की बात करें तो शायद 1.5 से 2 मीटर की हाइट होगी आपकी। भाई 1 मीटर में 3 फुट होता है तो 2 मीटर में 6 फुट हो गया, उससे ज्यादा तो नहीं होगी, 1.5 से 2 मीटर ही हाइट बताई मैंने। लेकिन सोचिए हमारी बॉडी के अंदर 8 से 10 मीटर यानी हमारे से भी जो है कि 4 गुना लंबी एक हमारी आहार तंत्र की व्यवस्था है। मुख ग्रासन गुहिका जिसको हम कहते हैं मुख ग्रासन गुहिका, फिर उसके बाद ग्रासनली, फिर आमाशय, फिर आंत और फिर आहार नाल के ये सब प्रमुख भाग हैं। It means कि मुख ग्रासन गुहिका का मतलब क्या हो गया, जिस नली के द्वारा यानी फूड पाइप के द्वारा जो हम मुख से भोजन प्रवेश कराते हैं, जिसे हम ग्रास नली भी कहते हैं, और वो भोजन सीधे पेट में जाता है अमाशय में, और वहां से आंत में जाके पचने की क्रिया को शुरू करता है, जिसमें छोटी आंत और बड़ी आंत। ध्यान देने वाली बात है कि जो लोग मांसाहारी होते हैं या जो नॉनवेज खाते हैं उनका भोजन जल्दी पचता है, क्योंकि उनकी जो प्रक्रिया होती है वो छोटी आंत में ही पच जाती है। लेकिन जो शाकाहारी लोग होते हैं, जो वेजिटेरियन भोजन करते हैं, उनके भोजन पचाने की प्रक्रिया लंबी होती है, उनका भोजन छोटी आंतों से निकलकर बड़ी आंतों में पचता है। इसीलिए आप देखेंगे जो गाय या भैंस होती हैं या जो जानवर होते हैं जो शाकाहारी होते हैं, उनका भोजन क्या होता है, लंबे समय में पचता है, बड़ी आंतों में पचता है। इसी तरीके से ह्यूमन बॉडी में भी अगर कोई शाकाहारी व्यक्ति है तो उनका भोजन मांसाहारियों की अपेक्षा लंबे समय में पचता है, यानी उनकी पाचन प्रक्रिया लंबी होती है। इससे संबंधित भी एक प्रश्न आपको देखने को मिलेगा अभी जब एमसीक्यू सीरीज हम लोग करेंगे। और वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक कर देना दोस्तों, और इसकी PDF के लिए आप लोग WhatsApp नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, उसका नंबर डिटेल में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहां से आप इसे देख सकते हैं।
लार की बात करेंगे, लार का स्रावण लार ग्रंथियों के द्वारा होता है और यह हल्की अम्लीय होती है, यानी कि हल्का खट्टापन होता है, 6.8 इसका पीएच मान होता है। अब आप कहेंगे सर लार क्या होता है? तो जो हम लोग भोजन को चबाते हैं, जैसे भोजन क्या होता है, रोटी सब्जी अगर आप खा रहे हैं तो सूखा है वो, लेकिन जैसे हम उसे मुंह में रखते हैं तो मुंह से क्या करते हैं, पहले उसको चबाना शुरू करते हैं और चबाते चबाते आप देखोगे कि वो सलाइवा में कन्वर्ट हो जाता है, चिपचिपे पदार्थ के रूप में कन्वर्ट हो जाता है, उस पर लार आ जाती है। तो वो लार एक अम्लीय होती है, 6.8 उसका जो है कि पीएच मान होता है और उसमें लगभग 99.5% जल होता है, यानी वो हमारे मुंह में थूक की तरह दिखता है, जल की तरह दिखता है, एक सलाइवा की तरह दिखता है पानी के रंग में, तो उसमें जल देखने को मिलता है। और मुख गुहा में लगभग 0.75 से 1.5 लीटर लार का स्राव प्रतिदिन होता है। यानी आप अगर पूरे एक दिन की अगर आप बात करें 24 घंटे की, हालांकि रात में तो व्यक्ति सो जाता है तो रात में तो नहीं होता, लेकिन दिन भर में आप जितना भी खा रहे हैं, जितना पचा रहे हैं या नॉर्मल पानी पी रहे हैं या किसी से बात कर रहे हैं, तो ऐसे में लार का जो सलाइवा होता है, यानी जो लार का स्रावण होता है, वो लगभग मान के चलिए कि पौन लीटर से लेकर डेढ़ लीटर, एवरेज एक लीटर तो प्रतिदिन जो है कि इतना स्राव होता ही होता है। लार क्या करता है, भोजन को गीला करने में और उसकी लुगदी बनाने में सहायक होता है, क्योंकि हम जो खाना खा रहे होते हैं वो हमारे मुख में रखते ही वो हल्का हल्का सलाइवा के माध्यम से गीला होने लगता है, चिपचिपा होने लगता है, यानी वो इतना चिकना होता है कि जिसकी वजह से हम अपने गले के अंदर जो फूड पाइप लगी हुई है उसके माध्यम से हम क्या करें, भोजन को आसानी से नीचे पहुंचा सकें लुगदी बना के। तो यही हमारा सबसे इंपॉर्टेंट काम होता है लार का। तो भोजन के पाचन की क्रिया कहाँ से शुरू हो गई, सबसे पहले लार से शुरू हो जाती है। ऑप्शन आता है आपसे एग्जाम में कि भोजन पचाने की प्रक्रिया का प्रारंभ कहाँ से होता है। ऑप्शन होगा उसमें छोटी आंत, बड़ी आंत, पेट या मुख। मुख यानी लार, लार भी दे देता है कभी कभी, कभी मुख देता है। तो मैक्सिमम बच्चे क्या करते हैं, उन्हें यह लगता है कि हमने खाना खाया और वो पेट में चला गया और पेट में पाचन क्रिया शुरू होती है, क्योंकि डॉक्टर्स भी हमें यही बताते हैं, आसपास जो लोग होते हैं बड़े बुजुर्ग वो भी यही बताते हैं। तो हमारी ये जानकारी अधूरी होती है और हम क्या लगाते हैं, पेट लगाकर आ जाते हैं स्टमक, कि वहां से हमारी पाचन क्रिया शुरू हो जाती है, जबकि आपकी पाचन क्रिया मुख में भोजन रखने के साथ ही शुरू हो जाती है, जो कि लार या सलाइवा के माध्यम से पचना शुरू होता है। तो आपका उत्तर क्या होना चाहिए, लार होना चाहिए। अब देखते हैं, तो ये गीला करने और लुगदी बनाने में सहायक होता है, जिससे उसे आसानी से निगला जा सके, यानी कि उसको नीचे पहुंचाया जा सके। और लार में टाइलिन नाम का एक एमाइलेज होता है, जो एक एंजाइम होता है जो स्टार्च को शर्करा में तोड़ता है। यानी जो भी हम भोजन करते हैं उसे तो हम स्टार्च कहते हैं, मंड कहते हैं, लेकिन वो आगे चल के ग्लूकोज में टूटता है। और वो कौन तोड़ता है, लार में उपस्थित टाइलिन एंजाइम। यह पूछा भी जाएगा एग्जाम में कि लार में निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम होता है, पेप्सिन, रेनिन, टाइलिन, ये सब ऑप्शन दे देगा और आपसे पूछ लेगा।
लार में लाइसोजाइम नामक एंजाइम भी उपस्थित होता है। तो देखिए, एक तो टाइलिन मिला हमें और एक लाइसोजाइम मिला, ये दोनों याद रखने हैं, जो भोजन के साथ आए हुए जीवाणुओं को नष्ट करने में सहायक होता है। क्योंकि हमें भी पता है कि नाक के माध्यम से बहुत सारे जीवाणु बैक्टीरिया जाते हैं। जब हम भोजन करते हैं तो मुख खोलते समय भोजन के ऊपर बहुत सारे जीवाणु होते हैं जो मुख में जाते हैं, हमें दिखते नहीं है। हालांकि हम लोग जब भी भोजन करते हैं तो जीवाणु हमारे बॉडी में प्रवेश करते हैं। तो वो जीवाणु जो हार्मफुल होते हैं उनको कौन मारने का काम करता है? लाइसोजाइम मारता है। वो लार बनाते समय उन जीवाणुओं को क्या करता है? भोजन पर से मार देता है, जो हमारे लिए फिर हार्मफुल नहीं रह जाते हैं। तो लार में आपको टाइलिन और लाइसोजाइम मिला। बात करेंगे एमाइलेज की। एमाइलेज नामक एंजाइम का स्राव लार ग्रंथियों, लारीय एमाइलेज और अग्नाशयी एमाइलेज द्वारा किया जाता है। तो एमाइलेज का भी जो स्रावण होता है, सीक्रेशन होता है, वो या तो लार ग्रंथियों से होता है और साथ ही साथ अग्नाशय से भी होता है, जो कि भोजन में उपस्थित स्टार्च यानी मंड को जल अपघटन द्वारा माल्टोज में परिवर्तित करता है। अर्थात कि जल को अलग करेगा, भोजन को अलग करेगा, मीन्स ग्लूकोज को अलग कर देता है, जो ग्लूकोज हमारी बॉडी को एनर्जी देता है। इसीलिए तो हम लोग मार्केट से क्या करते हैं, ग्लूकॉन डी खरीदते हैं और ग्लूकॉन डी पीते हैं। इंस्टेंट एनर्जी, नींबू का फ्लेवर, चॉकलेटी फ्लेवर, ये सभी चीजें क्या होती हैं, ग्लूकोज ही प्रदान करती हैं बॉडी को, जो ग्लूकोज हमें एनर्जी देता है। जिम या एक्सरसाइज करते समय भी हम ग्लूकोज की छोटी-छोटी शिप लेते हैं ताकि हमें एनर्जी मिलती रहे। तो यही जो ग्लूकोज होता है वो हमारे बॉडी में जब जाता है स्टार्च के रूप में, भोजन के रूप में, तो हम उसे जल का अपघटन करते हैं और माल्टोज में कन्वर्ट करते हैं, जो बाद में आगे चल के ग्लूकोज अणुओं में टूट जाता है। यकृत की बात करेंगे तो मानव शरीर की सबसे बड़ी ये ग्रंथि मानी जाती है। यह उदर गुहा में तंतुपट अर्थात डायफ्राम के ठीक नीचे होती है। जो आपका डायफ्राम होता है, जो फेफड़ों के नीचे होता है, जैसे यहाँ पे आप देखोगे कि इस तरीके से होता है। कैसा होता है ये? तो जैसे मान लीजिए यहाँ पे ये मैंने फेफड़े बना दिए मान लीजिए, और यहाँ पे ये डायफ्राम होता है इस तरीके से, अर्ध चापाकार दिखता है, इसके नीचे डायफ्राम होता है और आंत्रयोजनी अर्थात मिसेंट्री से संयुक्त गहरे लाल भूरे रंग का होता है। अक्सर आप देखते हो कि जो टीवी वगैरह में दिखाया जाता है कि लीवर जो है कि आपका फैटी हो गया या कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया, तो वो लीवर का कलर क्या होता है, डार्क ब्राउन कर देते हैं कि अब ये लीवर खराब हो रहा है। जबकि हेल्दी लीवर कैसा होता है, हल्का रेडिश और ब्राउन कलर में होता है, जिसका भार लगभग डेढ़ किलोग्राम होता है। और यह अनेक क्रियाओं का संपादन करता है। इसकी कुछ मुख्य क्रियाएं हैं, जैसे पित्त का उत्पादन, जो पित्त रस होता है, जिसको बाइल जूस भी कहते हैं, क्या कहते हैं उसको, बाइल जूस, पित्त रस होता है। ग्लाइकोजेनेलोसिस क्रिया द्वारा ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में परिवर्तन, रक्त प्लाज्मा के कुछ प्रोटीनों का उत्पादन करना, रक्त में अमीनो अम्ल का नियमन करना, विषाक्त अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित करना, अर्थात यूरिया का संश्लेषण भी करता है। तो हालांकि यकृत और भी कुछ काम करता है, लेकिन ये कुछ इंपॉर्टेंट है जो प्रश्न पूछते हैं। जैसे आपसे पूछा जाता है कि पित्त रस कहाँ पर पैदा होता है, पित्त रस का सिक्रेशन कहाँ से होता है, पित्त रस कहाँ पे बनता है, तो आपका उत्तर होगा लीवर, ठीक है, या यकृत। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि रक्त प्लाज्मा में कुछ प्रोटीन कहाँ से आते हैं, तो लीवर से आते हैं। यूरिया का उत्पादन कहाँ होता है, तो लीवर से होता है। तो ये सारी चीजें होती हैं। अब बात होती है कि पित्त क्या होता है भाई, तो इसको हम इंग्लिश में बाइल कहते हैं, जो पीले हरे या हरे नीले रंग का होता है, जो कि क्षारीय होता है, क्योंकि इसकी वैल्यू सेवन से ऊपर है, सेवन पॉइंट सिक्स से एट पॉइंट सिक्स के बीच में होती है। और ये एक तरल होता है, लिक्विड फॉर्म में होता है। इसका भंडारण जबकि गाल ब्लैडर में किया जाता है। तो ध्यान दीजिएगा कि लीवर से जितना भी बाइल जूस कलेक्ट हो रहा है, मतलब कलेक्ट किया जा रहा है, लीवर से जितना भी पित्त रस निकल रहा है, वो सारा का सारा जाके स्टोर कहाँ हो रहा है, पित्ताशय में हो रहा है, गाल ब्लैडर में हो रहा है। मानव में प्रतिदिन लगभग आठ सौ से लेके एक हज़ार मिलीलीटर पित्त का स्रावण होता है। तो मिलीलीटर का मतलब क्या हो गया, लगभग लगभग एक लीटर पित्त का स्रावण होता है। और मैंने सलाइवा के बारे में बताया कि लगभग एक लीटर एवरेज एक से डेढ़ लीटर सलाइवा भी हमारे पूरे दिन भर में निकलते हैं हमारे लार में। हालांकि पित्त में कोई पाचक एंजाइम नहीं होते हैं, क्योंकि भोजन को पचाने के लिए एंजाइम की बहुत आवश्यकता होती है। तो पित्त जो कि लीवर से निकलता है, इसमें कोई पाचक एंजाइम नहीं होता है। तो प्रश्न पूछ लेता है कि कौन सा ऐसा बॉडी ऑर्गन्स है जो हमारे भोजन को पचाने में योगदान नहीं करता। ऑप्शन आएगा आपका आमाशय, लार, आंत, छोटी आंत, बड़ी आंत, कुछ भी, और फिर एक ऑप्शन दे देगा आपको लीवर। तो लीवर में जो पित्त रस निकल रहा है उसमें कोई एंजाइम नहीं होता, तो इसे हम पाचक ऑर्गन्स के रूप में काउंट नहीं करते हैं। फिर भी यहाँ पर लिपिड्स के पाचन एवं अवशोषण में सहायक मिलता है। और लिपिड क्या होता है दोस्तों, ये वसा होता है, क्योंकि यह वसा का पायसीकरण अर्थात इमल्सीकरण करता है। अब इमल्सीकरण का मतलब क्या होता है कि एक बड़ी सी वसा के टुकड़े को क्या करता है, छोटे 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 टुकड़ों में तोड़ देता है। ये क्या करता है, छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देता है। तो इसी को हम कहते हैं पायसीकरण अर्थात इमल्सीकरण किया जाता है इसके द्वारा। अब यहां पर मैं आपको बॉडी ऑर्गन्स के माध्यम से दिखा रहा हूं कि कैसे पाचन क्रिया शुरू होती है। देखिए यहां पर ये जीभ लिखा है, क्योंकि इस जीभ के माध्यम से हम भोजन को रखते हैं और ये हमारी नासा छिद्र होती है। आपको ये पता होना चाहिए कि जिस नाक की नली से हम सांस लेते हैं उसी नाक वाली नली से ही हम भोजन करते हैं। इसीलिए कभी-कभी जब हम पानी पीते हैं तो कभी पानी का फंदा लग जाना, यानी कि पानी अटक जाता है, तो हमारे नाक में चढ़ जाता है, क्योंकि वो पानी यहाँ से यहाँ ना आके ऊपर चला जाता है और वो नाक में पानी आ जाता है, जिसकी वजह से हमारे सिर में बहुत तेज दर्द होने लगता है, नाक में बहुत तेज दर्द होता है।
कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हम भोजन कर रहे होते हैं और उसी समय हम सांस ले रहे होते हैं, तो वो भोजन क्या होता है, सांस नली में ही फंस जाता है, क्योंकि ऊपर की सांस ऊपर रह गई, नीचे की सांस नीचे रह गई, बीच में भोजन फंस गया। तो हम तुरंत पानी पीते हैं ताकि ये भोजन क्या होता है, नीचे निकल आए और सांस को आने जाने का रास्ता मिल जाए। तो सांस लेने की नली और भोजन को पचाने वाली नली एक ही होती है, कोई अलग-अलग नहीं होती है। तो ये क्लियर रखिएगा आप लोग। आगे देखिए, यहीं पे ये मुख होता है जहां पे हम भोजन रखते हैं और इसी मुख में आपका लार निकलती है, जो सलाइवा निकलता है, गीलापन, जिसमें दो प्रकार के एंजाइम पाए जाते हैं। एक तो होता है टाइलिन एंजाइम और एक होता है लाइसोजाइम। अभी हमने पढ़ा था ना, वो चीजें थी। फिर उसके बाद यही जो है कि आपकी फूड पाइप हो जाती है, जिसको हम लोग ग्रास नली भी कहते हैं, जो भोजन को अमाशय तक लेके जाता है, सीधे अमाशय तक लेके आ गया। देखिए ये रहा पेट का स्ट्रक्चर, ये रहा आपका पेट का स्ट्रक्चर, और ये आपका लीवर हो गया, ये वाला पार्ट, ठीक है, ये वाला पार्ट आपका लीवर हो गया। तो अब यहाँ पे आप देखेंगे कि ये अगर मान लीजिए ये चेस्ट है आपके, तो यहाँ पर ये आपका डायफ्राम है, ठीक है, ये इस तरीके से अर्धचापाकार डायफ्राम हो गया, और डायफ्राम के नीचे ही आपको अमाशय देखने को मिलेगा, जिस अमाशय के बारे में अभी हम बात करेंगे, जिसमें आपको हाइड्रोक्लोरिक अम्ल देखने को मिलेगा। जैसे हम लोग जो चावल खाते समय कभी-कभी कंकड़ चला जाता है, रोटी खाते समय कोई कंकड़ चला जाता है, तो उस जैसे कंकड़ों को या किसी भी ऐसे भोजन को जो हमने कभी गलती से खा लिया, तो इसको ये क्या करता है, पचा देता है, गला देता है। इतना ये पावरफुल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है। इसमें पेप्सिन एंजाइम और प्रोटीन का पाचन दोनों ही किया जाता है। फिर इसके बाद आपने यहाँ अभी लीवर पढ़ा, और लीवर में अगर आप देखेंगे यकृत, जिसमें पित्त का उत्पादन हो रहा है, ग्लाइकोजेनेसिस क्रिया हो रही है, यूरिया का संश्लेषण हो रहा है, और ये ही अंदर यहाँ पे आपको पित्ताशय देखने को मिलेगा, गाल ब्लैडर, जिसमें अक्सर सुनने में आता है कि स्टोन हो गया, यानी पथरी हो गई, ठीक है, गाल ब्लैडर में सबसे अधिक पथरी होती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि वसा का इमल्सीकरण होता है और पित्त का भंडारण भी होता है। तो ये इतनी चीजें आपने पढ़ी। अब इसके बाद हम चलेंगे अगले टॉपिक पे, यहाँ पे फिर हम इसको दोबारा रिवाइज कराएंगे। तो अब हम यहाँ पर आगे देखते हैं लिपिड्स का जो पाचन करता है, तो लिपिड्स के पाचन में लाइपेज नामक एंजाइम की महत्वपूर्ण भूमिका होती है और यह लिपिड्स को वसीय अम्लों तथा मोनोग्लिसराइड में विखंडित करते हैं। तो पेप्सिन हो गया, ट्रिप्सिन हो गया, काइमोट्रिप्सिन हो गया नामक एंजाइम प्रोटीन के पाचन में सहायक होते हैं। जितने भी एंजाइम होते हैं दोस्तों, वो सभी प्रोटीन को पचाने का ही मुख्य रूप से काम करते हैं। ये प्रोटीन की छोटी पेप्टाइड श्रृंखलाओं व अमीनो एसिड में विखंडित करते हैं, यानी कि पेप्सिन, ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन नामक जो एंजाइम होते हैं ये प्रोटीन के पाचन में सहायक होते हैं और ये प्रोटीन को छोटी पेप्टाइड श्रृंखलाओं में विखंडित कर देते हैं। हालांकि आगे बात करते हैं अग्नाशय की, तो अग्नाशय जो पैंक्रियाज होता है यह मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि होती है और यह एक मिश्रित ग्रंथि भी होती है जिसमें एक साथ अंतःस्रावी एंडोक्राइन और बहिःस्रावी एक्सोक्राइन दोनों प्रकार के भाग पाए जाते हैं। तो ये प्रश्न आपसे कई बार पूछा जाता है कि कौन सी ऐसी ग्रंथि है जो आपको अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी दोनों प्रकार के काम करती है, तो इसका ऑप्शन होता है अग्नाशय।
अब मैं आगे अभी आपको बताऊंगा कि अंतःस्रावी में हार्मोन्स सिक्रेट होते हैं या एंजाइम, और इस तरीके से इस चीज को अभी डिस्कस करेंगे। तो अब इसी के आगे हम देखेंगे कि इससे हार्मोन तथा पाचक रस का क्या होता है, स्राव होता है। इसके पाचक रस, पाचक रस का मतलब क्या हो गया, एंजाइम, और एंजाइम और हार्मोन दोनों का सिक्रेशन करता है अग्नाशय। इसके पाचक रस को हम लोग अग्नाशयी रस भी कहते हैं और यह क्षारीय क्वालिटी का होता है, मतलब कैसा होता है, क्षारीय होता है। इसमें कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन को पचाने के लिए एंजाइम होते हैं, इसलिए इसे पूर्ण पाचक रस कहा जाता है। और यह प्रश्न कई बार पूछा जाता है कि पूर्ण पाचक रस निम्नलिखित में से किसे कहा जाता है। ट्रिप्सिन नामक एंजाइम का स्राव अग्नाशय द्वारा किया जाता है, जो कि प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में परिवर्तित करता है। मानव शरीर में क्षुद्रांत या छोटी आंत आहार नाल का ही एक भाग होता है, क्योंकि भोजन को जब हमने मुख से डाला तो लार तक पहुंचा और लार से फिर हमने मुख नलिका के माध्यम से, ग्रास नलिका के माध्यम से, फूड पाइप के माध्यम से अमाशय यानी कि पेट में पहुंचाया। अब अमाशय से वो क्या होता है, थोड़ा बहुत पार्ट बाई पार्ट आपकी आंतों में जाना शुरू होता है, जहां पे भोजन पचने की प्रक्रिया शुरू होती है, जो कि अमाशय तथा बड़ी आंत के मध्य में स्थित होता है और इसमें अधिकांश भोजन का पाचन होता है। तो इस बात की गलतफहमी आप लोग दूर कर लीजिए कि जो आप लोग कहते हो कि सर हमारा पेट में भोजन पचता है, तो ऐसा नहीं है। पेट केवल क्या करता है, हमारे भोजन को स्टेबल करता है, यानी हमने जो भोजन खाया उसको रखना कहाँ पे है, तो वो पेट में रखा जाता है, स्टमक में रखा जाता है। हालांकि पाचन क्रिया तो आपके लार से शुरू हो गई, क्योंकि एंजाइम वहीं पे मिल गया आपको, क्योंकि पाचन क्रिया में सबसे रोल प्ले करता है एंजाइम, और एंजाइम आपको लार में ही मिल गया टायलिन नाम का, तो वहीं से पाचन क्रिया शुरू हो गई। लेकिन पेट में क्या होता है, भोजन केवल पड़ा रहता है, रखा रहता है, स्टोर किया रहता है। फिर धीरे धीरे दो तीन घंटे बाद वो धीरे धीरे भोजन क्या होता है, आंतों में जाना शुरू करता है और वहां पे भोजन पचना शुरू होता है, और पचे भोजन का अवशोषण भी वहीं पे होता है छोटी आंत के माध्यम से। और यहाँ पे आपको तीन प्रकार की चीजें मिलेंगी, तीन प्रकार के इसके पार्ट होंगे। एक होगा ग्रहणी जिसको हम डेडुनम कहते हैं, एक होता है जेजुनम और एक होता है इलियम। तो इसी तरीके के वर्ड आते हैं एग्जाम में, तो आप शेषांत्र, मध्यांतर इनको ना पढ़िए, सीधे पढ़िए डेडुनम, जेजुनम, इलियम। ये इनका क्रम होता है, जिनकी लंबाई लगभग 25 सेंटीमीटर, 2.5 मीटर और 3.5 मीटर क्रमशः होती है। छोटी आंत अत्यधिक कुंडलित नलिका होती है, मतलब कि आपस में सांप की तरह जैसे कुंडली मार के बैठा हो, और जिसकी वयस्क में लंबाई होती है लगभग 6 से 7.5 मीटर की। मनुष्य की बड़ी आंत में क्रमशः कौन सा पार्ट देखने को मिलेगा, तो सीकम, कोलन, मलाशय। ये जो मलाशय वाला पार्ट होता है, जो एनस होता है, वो इससे जुड़ा हुआ होता है। मानव शरीर में स्थित पुच्छ यानी अपेंडिक्स जो होता है या कृमि रूप परिशेषिका की लंबाई लगभग 8 से 10 सेंटीमीटर होती है, जो कि एक वेस्टिजियल ऑर्गन है यानी अवशेषी अंग है। क्योंकि अपेंडिक्स क्या होता है, जो सभी के अंतर्गत मिलेगा, सभी की बॉडी में मिलेगा। हालांकि अब ये अवशेषी अंग हो गया क्योंकि अब इसकी आवश्यकता हमारे बॉडी में नहीं रह गई है। जो हमारे पूर्वज थे, आदि मानव थे या चिंपैंजी, गोरिल्ला, गिब्बन, इनमें इसकी आवश्यकता हुआ करती थी। लेकिन ह्यूमन बॉडी में जिस तरीके से टेल बोन यानी कि जो हड्डी वाली, मतलब पूंछ वाली जो हड्डी थी उसकी उपयोगिता समाप्त हो गई, तो हमारी पूंछ निकलनी बंद हो गई। तो उसी तरीके से अपेंडिक्स का भी कोई यूज नहीं रह गया। तो जो लोग कहते हैं ना कि मुझे अपेंडिक्स की बीमारी हो गई है, तो ऐसा नहीं दोस्तों, आपकी बॉडी में पहले से ही अपेंडिक्स है। हालांकि जब वो आपके लाइफ स्टाइल और गलत चीज़ों की वजह से, गलत खान पान की वजह से वो जब बढ़ जाता है तो वो प्रॉब्लम करता है। अपेंडिक्स कोई बीमारी नहीं है, अपेंडिक्स हमारी बॉडी में पहले से रहता है, लेकिन जब वो बढ़ जाता है, रेड कलर में आ जाता है, जिसकी वजह से वो खतरे का निशान बनता है और वो फटने के चांस होते हैं, तब डॉक्टर को दिखाया जाता है तुरंत। इसका आकार छोटे कृमि यानी वॉर्म की तरह होता है और यह बड़ी आंत से सीकम द्वारा जुड़ा होता है। एंजाइम क्या होते हैं? तो एंजाइम मूलतः प्रोटीन होते हैं, जो मैंने बताया अभी, जो बायो उत्प्रेरक के रूप में जैव रासायनिक क्रियाओं को उत्प्रेरित करते हैं, उनकी गति बढ़ाने का कार्य करते हैं। जैव क्रिया में एक विशेष प्रकार के एंजाइम एक विशेष कार्यों को संपादित करते हैं। मतलब प्रत्येक एंजाइम जो अलग-अलग हमारी बॉडी में है वो अलग-अलग काम करते हैं। अब जैसे टाइलिन है, जिसका मुख्य काम क्या है कि हमारे भोजन को सलाइवा प्रदान करना, हमारे भोजन के ग्लूकोज को तोड़ना स्टार्च से, बाकी उसका और कोई काम नहीं है। लेकिन जब आप अमाशय में आओगे तो यहाँ पे आपको पेप्सिन वगैरह मिलेगा, रेनिन मिलेगा। आप छोटी आंत में आओगे तो वहाँ पे अलग मिलेंगे। तो अलग-अलग बॉडी पार्ट में अलग-अलग एंजाइम होते हैं और उनके काम भी क्या होते हैं, अलग-अलग होते हैं। ये उसी प्रकार कार्य करते हैं जिस प्रकार एक ताले को खोलने के लिए विशेष चाबी, जैसे एक ताले को खोलने के लिए एक स्पेशल चाबी चाहिए होती है, उस चाबी से हम सभी ताले तो नहीं खोल सकते हैं। तो उसी तरीके से आपको हर एक एंजाइम के लिए अलग-अलग होते हैं, मतलब हर एंजाइम हर काम को अलग-अलग तरीके से संपन्न करता है। जाइमेज नामक एंजाइम ग्लूकोज को इथेनॉल में परिवर्तित करता है। ध्यान दीजिए, ग्लूकोज को किसमें परिवर्तित करता है? इथेनॉल में परिवर्तित करता है। अब चलते हैं आगे, देख लेते हैं इसके बाद। अब यहां पर हम देखेंगे एमसीक्यू सीरीज और जहां से चीजें आपको और क्लियर हो जाएंगी। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? ध्यान देना, पाचन क्रिया तो लगभग मुख से शुरू होके आपके आंत तक आती है, लेकिन यहाँ पूछ रहा अधिकांश भाग, तो मैंने आपको बताया था छोटी आंत में ही मैक्सिमम जो है कि भोजन पच जाता है। तो यहाँ पर आप समझेंगे कि मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग छोटी आंत में संपन्न होता है। इसके अलावा पचे हुए पदार्थों का अवशोषण होता है जो मुख्यतः छोटी आंत में ही होता है। और हालांकि भोजन का पाचन मनुष्य के मुंह से ही प्रारंभ हो जाता है। देखिए कहां से प्रारंभ होता है, मुंह से ही, और बड़ी आंत तक ये चलता रहता है, क्योंकि बड़ी आंत में शाकाहारी लोगों का भोजन पचता है, जबकि छोटी आंत में मांसाहारी लोगों का भोजन पचता है। अगला प्रश्न लेटेस्ट 2020 का, कड़वाहट के लिए मानव जीव का संवेदनशील क्षेत्र कौन सा होता है? जैसे मान लीजिए आपका ये एक जीभ हो गया, ठीक है, ये जीभ हो गई इस तरीके की होती है, और यहाँ पर ये जो आपका होता है वो अग्रभाग होता है, जो ये आगे मैं बना रहा हूँ, ड्रॉ कर रहा हूँ, ये अग्रभाग हो गया। और फिर यहाँ पे मैं कलर चेंज कर रहा हूँ, ये आपका जो होता है मध्य भाग हो गया, ठीक है, ये मध्य भाग हो गया। अब यहाँ से आपसे पूछ रहा है प्रश्न, फिर एक और ग्रीन कलर से मैं आपका पश्च भाग यानी कि पीछे का जो भाग होता है उसके बारे में डिस्कस करूंगा।
तो यहाँ पे यही पूछ रहा है कि आप जब बॉडी में कोई भी चीज़ खाते हो, जीभ पर जब जाती है तो कड़वाहट का पता कहाँ से चलता है? तो पीछे के भाग से। जब वो चीज़ यहाँ पे आती है ग्रीन वाले एरिया में, पीछे के एरिया में, तब हमें पता चलता है कि दवाई कड़वी है, दवाई कड़वी है, करेले का रंग जो स्वाद है वो कड़वा है। तो ऐसे पता चलता है जीभ के पिछले हिस्से पर। ठीक है, यहाँ पे लिखा भी है कि जीभ का जो आगे वाला हिस्सा होता है वो मीठे के लिए जिम्मेदार होता है, कि जैसे हम कोई रसगुल्ला खाते हैं, कोई मीठी चीज़ खाते हैं तो हमें पता चलता है ये मीठा है। और पीछे वाला भाग कड़वे के लिए और पार्श्व किनारे खट्टे के लिए, जो जीभ के किनारे वाले हिस्से होते हैं ना, ये वाले हिस्से, ये, ये वाले, तो ये आपको खट्टापन का महसूस कराते हैं। मनुष्य की मुख गुहा में निम्न में से किसका पाचन प्रारंभ होता है? तो सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट का ही तो होगा, यानी स्टार्च का होगा, मंड का होगा, जहां से लार निकलती है। तो लार में उपस्थित अमाइलेज एंजाइम स्टार्च को माल्टोज और डेक्सट्रिन में तोड़ देता है और इस प्रकार कार्बोहाइड्रेट का पाचन हमारा प्रारंभ हो जाता है। अगला प्रश्न देखिए, लार निम्न में से किसके पाचन में सहयोग करती है? तो स्टार्च के पाचन में सहयोग करती है, क्योंकि लार के पाचन कार्यों में शामिल क्या है? भोजन को पहले गीला कराना, उसकी लुगदी बनाना ताकि उसे आसानी से निगला जा सके। और लार में जो एंजाइम होता है वो अमाइलेज एंजाइम होता है, हालांकि टाइलिन भी यहाँ देखने को मिलेगा, जो स्टार्च को शर्करा में तोड़ता है। और लार में लाइसोजाइम नामक एंजाइम भी होते हैं जो भोजन के साथ आए हुए जीवाणुओं को नष्ट करने में सहायक होता है। अब यहाँ पर अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा लार की सहायता से पच जाता है? तो लार की सहायता से स्टार्च पच जाता है। लार में उपस्थित एमाइलेज जो एंजाइम है वो स्टार्च को शर्करा में तोड़कर इसके पाचन में हेल्प करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टार्च को जल अपघटन से ग्लूकोज बनाने वाला एंजाइम कौन है? यानी जो स्टार्च होता है उससे आपका ग्लूकोज अलग करना और जल अपघटन करना अलग, ये कौन करता है? एमाइलेज। क्योंकि हमारे भोजन के हर ऑर्गन्स में, यानी हर भोजन के हिस्से में हमें पानी देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? जल देखने को मिलता है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, मानव शरीर में यकृत वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि यकृत में किसी भी प्रकार का एंजाइम नहीं होता है जो भोजन को पचा सके, तो वसा का पाचन करेगा कि नहीं करेगा? अब यहाँ पर आपके दिमाग में एक प्रश्न आएगा कि सर आपने बताया था कि वसा का इमल्सीकरण तो ये करता ही है, अच्छा यकृत दो महत्वपूर्ण वसा पाचक एंजाइम उत्पन्न करता है, तो यहाँ पर इसका सही उत्तर हो जाएगा सी, कि ए तो सही है, आर गलत है, क्योंकि वो किसी भी प्रकार का एंजाइम सीक्रेट नहीं करता है। यकृत से पित्त की थैली में पित्तरस पहुंचता है जो वसायुक्त भोजन के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यकृत वसा पाचक एंजाइम नहीं उत्पन्न करता। हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी कि एच सी एल किस अंग में स्रावित होता है? तो मैंने आपको बताया था अमाशय में, जो आप चावल के माध्यम से कोई कंकड़ खा लेते हैं या गेहूं में खा लेते हैं रोटी में, तो वो सारा का सारा कंकड़ यही पचा लेता है।
मानव शरीर में अमाशय जठर रस यानी कि गैस्ट्रिक जूस का स्रावण करता है, जिसमें हाइड्रोक्लोरिक अम्ल उपस्थित होता है और इसका मुख्य कार्य होता है निष्क्रिय एंजाइमों को सक्रिय एंजाइमों में बदलना, भोजन में उपस्थित जीवाणुओं को खत्म करना, भोजन के कठोर हिस्से को अपघटित कर उसे नरम करना। कठोर हिस्से का मतलब क्या हो गया, जैसे पत्थर हमारे बॉडी में चले जाते हैं कभी-कभी खाते हुए। अगला प्रश्न है, एंजाइम क्या है दोस्तों? तो एंजाइम एक तरीके से प्रोटीन है जो कि एक बायो उत्प्रेरक के रूप में काम करते हैं। वस्तुतः तो प्रोटीन होते हैं, बायो उत्प्रेरक के रूप में जैव रासायनिक क्रियाओं यानी कि जिसे हम लोग कहते हैं मेटाबॉलिज्म, उस क्रियाओं को उत्प्रेरित करते हैं और उनकी गति को बढ़ाने का कार्य करते हैं। आगे देखते हैं एंजाइम मूलतः क्या होते हैं। तो एंजाइम मैंने आपको बताया कि ये प्रोटीन होते हैं। देखते हैं यहाँ पे एंजाइम मूलतः तो प्रोटीन होते हैं जिनका निर्माण प्राय नाइट्रोजनी पदार्थों या अमीनो अम्ल के संश्लेषण द्वारा होता है। अमाइनो एसिड इसमें पाया जाता है। जैव क्रिया में एक विशेष प्रकार के एंजाइम एक विशेष कार्यों को संपादित करते हैं। ये उसी प्रकार कार्य करते हैं जिस प्रकार एक ताले को खोलने के लिए विशेष चाबी, या ऐसा मैं कहूं कि एक जीन आपकी बॉडी में एक प्रकार का लक्षण पैदा करेगा तो हजार प्रकार के लक्षणों के लिए हजार प्रकार के जीन जिम्मेदार होंगे। अगला प्रश्न देखते हैं यहाँ पे, अधिकतर एंजाइम, देखिए लेटेस्ट प्रश्न 2022 का, अधिकतर एंजाइम होते हैं क्या? प्रोटीन होते हैं। फिर अगला प्रश्न है एंजाइम क्या है दोस्तों? तो यहाँ पे प्रोटीन होते हैं, ऑप्शन में आपका दिख रहा है। अगला प्रश्न है लिविंग सिस्टम यानी कि जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज बनाने के लिए कौन उत्तरदायी होगा, यानी उसके लिए बायो उत्प्रेरक का काम कौन करेगा? तो प्रोटीन करता है। कौन करता है? प्रोटीन करता है। अच्छा, यहाँ पे देखिए ऑप्शन में यहाँ एंजाइम दिया हुआ, तो एंजाइम इंपॉर्टेंट है, वही प्रोटीन की बात ही कर रहा है। फिर आगे देखते हैं एंजाइमों के बारे में, जो कि UPPCS प्रीलिम्स 2019 का ये प्रश्न है, तो इसको देख लेते हैं। क्या कह रहा है प्रश्न कि वे जैव उत्प्रेरक होते हैं, बिल्कुल सही बात है, बायो उत्प्रेरक होते ही हैं। वे शरीर में उसी स्थान पे अपना कार्य करते हैं जहां पे वे उत्पादित होते हैं, यह बात भी बिल्कुल सही है। अब जैसे एमाइलेज हमने देखा जो हमारे जीभ में यानी कि लार में पैदा हो रहा है, लार में उत्पादित हो रहा है, तो ये वहीं पे तो काम करेगा। ऐसा तो नहीं है कि पेट में आके जो है कि भोजन को पचाएगा या छोटी आंत में, क्योंकि पेट में अलग एंजाइम निकलेगा, छोटी आंत में अलग निकलेगा, तो जो जहां पे पैदा हो रहा है वहीं अपना काम करता है। तो सी ऑप्शन हो जाएगा, एक और दो दोनों ही सही है यहाँ पे। तो एंजाइम जैव उत्प्रेरक होते हैं जो विशिष्ट जैविक क्रियाओं को अति उच्च दर से संपन्न कराते हैं। एंजाइमों के बिना जैव प्रक्रियाएं अति मंद दर से होती हैं। सामान्यतः एंजाइम उसी स्थान पर कार्य करते हैं जहां वे उत्पन्न होते हैं, और जबकि हार्मोन्स अपने उद्गम स्थान से अलग स्थान पर कार्य संपादित करते हैं, क्योंकि हार्मोन्स जहां पे सीक्रेट करते हैं वहां से अलग स्थान पर जाके भी वो काम करने में सक्षम होते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम ग्लूकोज को इथेनॉल में परिवर्तित करता है? तो जाइमेज, ध्यान देना जाइमेज होता है।
निम्नलिखित में से किस एक की उत्पत्ति यकृत का कार्य है? तो किसकी उत्पत्ति? लाइपेज गलत, श्लेष्मा गलत, हाइड्रोक्लोरिक गलत, क्योंकि ये जो एचसीएल है ये तो आपको पेट में मिलेगा, अमाशय में। तो यूरिया, यूरिया की उत्पत्ति, पित्त का स्रावण और प्लाज्मा में जो प्रोटीन देखने को मिलते हैं जो अलग-अलग प्रकार के, ये सभी कुछ यकृत ही पैदा करता है। यहां आप देख सकते हो कि बाइल जूस का उत्पादन करना, रक्त प्लाज्मा में कुछ प्रोटीनों का उत्पादन करना, ग्लाइकोजेनोसिस क्रिया करना, ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में परिवर्तन करना, रक्त में अमीनो अम्ल का नियमन और विषाक्त अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित करना, ये सभी प्रमुख जो काम है वो यकृत यानी लीवर के होते हैं। ध्यान देना कि जो लीवर होता है वो इंग्लिश वर्ड होता है, यकृत हिंदी वर्ड होता है। अगला प्रश्न है मेंस 2016 का, लिपिड्स का पाचन निम्नलिखित में से कुछ की उपस्थिति में होता है। तो किसकी उपस्थिति में होगा? तो उसके लिए पित्त अम्ल और लाइपेज चाहिए होता है, पेप्सिन की आवश्यकता नहीं होती। तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब यहां पर हम पढ़ेंगे कि हमारे भोजन सामग्री में अधिकांश लिपिड्स सरल वसाओं अर्थात ट्राइग्लिसराइड के रूप में होते हैं। लिपिड्स के पाचन में लाइपेज नामक एंजाइम की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। यह लिपिड्स को वसीय अम्लों और मोनोग्लिसराइड में विखंडित करते हैं। लाइपेज एंजाइम प्राकृतिक रूप से अग्नाशय और अमाशय से स्रावित होते हैं। ध्यान दीजिएगा, अग्नाशय से भी और अमाशय से भी निकलता है। होने वाले रस में उपस्थित होता है। पित्त में कोई पाचक एंजाइम नहीं होता है, फिर भी यह लिपिड्स के पाचन और अवशोषण में सहायक होता है। यह वसा का इमल्सीकरण करता है और पेप्सिन नामक एंजाइम प्रोटीन के पाचन में भी सहायक होता है। अगला प्रश्न है बीपीएससी री एग्जाम 2020 का, एंजाइम लाइपेज का स्राव करता है, कहाँ पे करता है? तो अग्नाशय से करता है। ठीक है, ये जो लाइपेज नाम का एंजाइम होता है ये अग्नाशय से निकलता है आपके। अगला प्रश्न है यहाँ पे, मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक एंजाइम पाचक एंजाइम नहीं होता है? तो ट्रिप्सिन मिलता है, टाइलिन मिलता है, पेप्सिन मिलता है, लेकिन गैस्ट्रिन नहीं मिलता है। ध्यान देना, गैस्ट्रिन नहीं मिलता है। कितना अच्छा प्रश्न था ये, आपसे ऐसे प्रश्न पूछता है। तो जरा देखते हैं, ट्रिप्सिन की बात करें, टाइलिन की बात करें, पेप्सिन की, ये सब पाचक एंजाइम है जिनका स्राव क्रमशः ट्रिप्सिन निकलता है अग्नाशय से, टाइलिन निकलता है लार ग्रंथि से और पेप्सिन निकलता है आपका अमाशय से। ट्रिप्सिन एक पेप्टाइड पेप्टाइजेज है जो पेप्टाइड्स को तोड़ने में काम करता है। टाइलिन नामक एंजाइम लार में पाया जाता है जो भोजन यानी मंड को माल्टोज और डेक्स्ट्रिन में बदलता है, जबकि गैस्ट्रिन एक हार्मोन है, ध्यान देना ये कोई प्रोटीन या एंजाइम नहीं है, जो कि अमाशय जी कोशिका यानी कि जी सेल तथा ग्रहणी द्वारा मुक्त होता है और यह अमाशय के द्वारा गैस्ट्रिक अम्ल के स्रावण का उद्दीप्त करता है। तो गैस्ट्रिन क्या करता है? एचसीएल को पैदा करने में भूमिका निभाता है। UPPCS प्रीलिम्स 2020 का लेटेस्ट प्रश्न, मानव शरीर में प्रोटीन का पाचन निम्नलिखित में से किस अंग में होता है? तो ध्यान देना, प्रोटीन के पाचन की बात कर रहा है तो ये अमाशय में होता है, यहाँ पे मुख नहीं होगा क्योंकि भोजन का पाचन नहीं पूछ रहा है, प्रोटीन का पाचन पूछ रहा है, तो अमाशय से शुरू होता है।
मानव शरीर में प्रोटीन का पाचन अमाशय में प्रारंभ होता है। हालांकि पाचन का अधिकांश भाग छोटी आंत में संपन्न होता है तथा पचे हुए पदार्थों का अवशोषण भी मुख्यतः छोटी आंत में ही होता है। अगला प्रश्न है, RO ARO प्री 2017 के एग्जाम में कौन सा एंजाइम प्रोटीनों को अमीनो अम्ल से विघटित करता है? प्रोटीन को अमीनो अम्ल में विघटित करता है तो ये पेप्सिन करता है, क्योंकि पेप्सिन यहाँ पे एंजाइम है, जबकि जाइमेज आपका कुछ नहीं है, मतलब ये, अ, किसमें बदलता है, इथेनॉल हमने पढ़ा था ना अभी ऊपर, लैक्टेस जो है कि आपके दूध, अ, पेड़ से निकलता है, और यूएस ये कुछ है नहीं, तो पेप्सिन की बात करेंगे तो ये एंजाइम होता है। अगला प्रश्न है हमारा, यहाँ पर पूछ रहा है हमारे आहार में सभी प्रोटीनों का पाचन केवल क्षुद्रांत में होता है? तो केवल नहीं, केवल क्षुद्रांत में नहीं होता, मतलब छोटी आंत में नहीं बल्कि बड़ी आंतों में भी होता है और साथ ही साथ अमाशय में भी होता है। तो पहला तो गलत हो गया। अग्नाशय से प्रोटीनों का पाचन करने वाले एंजाइम को क्षुद्रांत में छोड़ा जाता है, ये बात बिल्कुल सही है। तो ए गलत है, आर सही है, तो इसका मतलब आपका उत्तर हो जाएगा C, sorry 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 D, A गलत है और आर सही है। अगले प्रश्न को देख लेते हैं। यहाँ पर प्रोटीनों के पाचन में जो सहायक एंजाइम होता है वो क्या होता है? तो ट्रिप्सिन होता है। यहाँ पे ट्रिप्सिन देखिए, यही तो एक आपका देखने को मिल रहा है एंजाइम, बाकी तो कोई एंजाइम है नहीं। फिर अगले प्रश्न को देखते हैं, कौन से परिवर्तन में एंजाइम ट्रिप्सिन उत्प्रेरक का कार्य करता है? तो प्रोटीनों को अमीनो अम्ल में जो ट्रिप्सिन एंजाइम है ये कन्वर्ट करने का काम करता है। बात करेंगे यहाँ पे ट्रिप्सिन की, तो ट्रिप्सिन नामक एंजाइम का स्राव अग्नाशय द्वारा किया जाता है, जो कि प्रोटीन को अमीनो अम्लों में परिवर्तित करने के लिए उत्प्रेरक का कार्य करता है। और ध्यातव्य है कि अग्नाशय एक मिश्रित ग्रंथि है जिससे हार्मोन और पाचक रस का स्राव किया जाता है। पाचक रस क्षारीय होते हैं जिन्हें अग्नाशयी रस भी कहते हैं हम लोग। अगले प्रश्न को देखें, मानव शरीर में पुच्छ कौन सी संरचना से संलग्न होती है? यानी कि जो पुच्छ होता है वो किससे संलग्न होता है? तो बृहदांत्र, अर्थात कि जो बड़ी आंत होती है उससे वो कनेक्टेड होता है, जिसे हम लोग अपेंडिक्स भी कहते हैं। मानव शरीर में स्थित अपेंडिक्स या कृमि रूप परिशेषिका एक अवशेषी अंग है। यह छोटी और बड़ी आंत के जोड़ के पास स्थित होता है। इसका आकार छोटे कृमि की तरह होता है जो बड़ी आंत के सीकम वाले पार्ट से जुड़ा होता है। आरंभ में जीवन पूर्णतः शाकाहारी था, जिसमें सेल्यूलोज युक्त पत्तियों के पाचन के लिए इस अंग का उपयोग किया जाता था। कालांतर में मानव सभ्यता के विकास के साथ मनुष्यों के सर्वाहारी होने के कारण इस अंग का कार्य समाप्त हो गया। आगे देख लेते हैं। तो अगला प्रश्न है आपका, मानव शरीर में क्षुद्रांत के तीन संरचनात्मक भागों की लंबाई कौन सा सही ह्रासवान क्रम है? ह्रासवान का मतलब घटता क्रम है। तो शेषांत्र, मध्यांत्र, ग्रहणी। अब आप कहेंगे सर आपने तो इसमें याद ही नहीं करा है। तो देखिए डेडुनम था, जेजुनम था, इलियम था, ठीक है, यही इसका क्रम था।
अगला प्रश्न है, मानव शरीर सेल्यूलोज के पाचन में असक्षम है। बिल्कुल सही बात है, सेल्यूलोज का पाचन मानव का शरीर नहीं कर सकता। मानव शरीर में स्टार्च अपघटक एंजाइम डायस्टेज विद्यमान होते हैं, यह बात सही है, यह बात सही है। तो आपका बी ऑप्शन हो जाएगा, लेकिन दोनों एक दूसरे का सही स्पष्टीकरण नहीं कर रहे हैं। फिर आगे देखते हैं, अब यहाँ पे एंजाइम है और उनके कुछ कार्य हैं, तो इसका मिलान करना है। तो चलिए देख लेते हैं, अम्लीय फास्फेट्स, ई कोलाई प्रतिबंधित और एक्रोसिन। तो हम यहाँ पर सीधे इसकी व्याख्या में देखते हैं कि यहाँ पर सही जोड़े का क्रम पूछ रहा है। तो ई कोलाई प्रतिबंधित एंडोन्यूक्लियस जो होता है वो डीएनए को विशिष्ट स्थलों पर काटने के लिए यूज किया जाता है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखेंगे, सूची का मिलान करना है। तो आइए हम लोग इसकी सीधे व्याख्या में देख लेते हैं, जहां पे आपको आसानी से समझ में आएगा। टाइलिन क्या करता है, स्टार्च को पचाता है और ये कहाँ मिलता है, हमें लार में मिलता है। पेप्सिन क्या करता है, प्रोटीन को पचाता है और ये हमें कहाँ मिलता है, अमाशय में मिलता है। यही तो एक प्रश्न ऊपर था कि प्रोटीन का सबसे पहले पाचन कहाँ होता है, अमाशय में होता है। रेनिन की बात करेंगे तो रक्त में एंजियोटीज, एंजियोटेंसिनोजेन को एंजियोटेंसिन में बदलता है और रेनिन हालांकि छोटे बच्चों में जो है कि दूध को पचाने के लिए भी जरूरी होता है। और ऑक्सीटोसिन ये मृषण पेशियों यानी स्मूथ मसल में सिकुड़न प्रेरित करने के लिए होता है। अब यहाँ पर आप देखेंगे सूची फर्स्ट और सेकंड को मिलान करना है, जैसे विटामिन, एंजाइम, हार्मोन, प्रोटीन, तो इनका मिलान करना है। कौन इसमें विटामिन है, कौन इसमें एंजाइम है, तो एंजाइम मान लीजिए पेप्सिन हो गया। कौन इसमें हार्मोन है, ये जो मनुष्यों में पाया जाता है टेस्टोस्टेरोन और प्रोजेस्टेरोन। कौन इसमें प्रोटीन है और कौन इसमें विटामिन है, तो कैरेटिन और केराटिन, कैरोटीन और केराटिन। तो देखिए प्रोटीन होता है कैरेटिन और विटामिन होता है कैरोटीन। तो ये इसका मिलान हो गया, यहाँ देख सकते हैं। और देखिए ये मेंस 2021 में प्रश्न पूछा आर ओ के, कितना अच्छा प्रश्न है। विटामिन आपका क्या है, carotene, enzyme pepsin, hormone testosterone और प्रोटीन कैरेटिन। ये मैंने बताया जो बालों में, नाखूनों में पाए जाते हैं कैरेटिन नाम की प्रोटीन, ये होता है। अब री एग्जाम 2022 बीपीएससी, कार्बोहाइड्रेट के अपघटन के उपरांत अंतिम रूप से क्या बनता है, तो ग्लूकोज बनता है। भाई जब कार्बोहाइड्रेट अपघटित होता रहेगा, टूटता रहेगा, टूटता रहेगा, तो अंतिम रूप में वो क्या बनाएगा, ग्लूकोज बनाएगा, जो हमारी कोशिकाओं को प्राप्त होता है और वो हमें एनर्जी देती है। आगे देखते हैं, शरीर में अतिरिक्त ग्लूकोज ग्लाइकोजन में परिवर्तित होकर भंडारित किया जाता है, कहाँ पे, लीवर में, यकृत में किया जाता है। तो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है यकृत, जिसका प्रमुख कार्य रक्त में उपस्थित अतिरिक्त ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित करते हैं। आवश्यकता अनुसार यह ग्लाइकोजन ग्लूकोज में बदलकर शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है और इस प्रकार यकृत अतिरिक्त शर्करा और ऊर्जा में सामंजस्य बनाए रखता है। अगला प्रश्न है, यकृत एवं मांसपेशियों में ऊर्जा जमा होती है। तो यकृत और मांसपेशियों में जो ऊर्जा जमा होती है वो ग्लाइकोजन के रूप में होती है। किस रूप में होती है? ग्लाइकोजन के रूप में होती है।
अगला प्रश्न है यहाँ पे, प्री 2021 RO के एग्जाम में 10 दिनों से अधिक दिन तक उपवास करने पर लीवर पर क्या प्रभाव पड़ेगा? लीवर में ग्लूकोज का स्तर कम हो जाएगा, बस यही प्रॉब्लम होगी। अगला प्रश्न है, पित्ताशय में उपस्थित पत्थर निम्नलिखित में से किसका पाचन प्रभावित करता है? तो जो पित्ताशय में पत्थर होता है अर्थात गाल ब्लैडर में जो स्टोन हो जाता है वो किसका पाचन प्रभावित करेगा? वसा का, क्योंकि गाल ब्लैडर में वसा का इमल्सीकरण किया जाता है। अगर वहां पे स्टोन हो रही है, पथरी हो रही है आपको, तो आपके वसा का प-, अ, पाचन करने में प्रॉब्लम करेगा। और ये देखिए 2017 में प्री में भी पूछा गया, मेंस में भी पूछा गया, सेम क्वेश्चन रिपीट कर दिया गया उसी साल के प्रश्न में। तो पित्ताशय यकृत से उत्पन्न पित्त का भंडारण करता है। पित्ताशय के अंदर पित्त अवयवों के संघनन से बना हुआ रवाकृत जमाव ही पित्त की पथरी होती है और पित्त की पथरी वसायुक्त भोजन के पाचन में समस्या पैदा करती है। अगला प्रश्न यहाँ पे, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो इसको हम यकृत या लीवर कहते हैं। फिर से प्रश्न रिपीटेड है, मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि तो यकृत यानी लिव-, लीवर। निम्न अंगों में से पित्त का संचय किसमें होता है? तो पित्ताशय में, यानी जिसको हम लोग पैंक्रियाज या अग्नाशय भी कहते हैं। तो पित्त का संचय वहीं पे होता है, अ, आपका। अच्छा यहाँ पे दिया, सॉरी गलत हो गया वो, ये पित्ताशय, सॉरी वो पैंक्रियाज मेरे मुंह से निकला, हालांकि पित्ताशय को गाल ब्लैडर कहा जाता है। अगला प्रश्न, शरीर के किस भाग में पित्त का निर्माण होता है? तो अब निर्माण की बात पूछ रहा है, न कि, अ, स्टोर करने की, तो ये आपका यकृत हो जाएगा। और यहाँ पे सेकंड लास्ट प्रश्न देखेंगे, यह मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। तो पहली बड़ी ग्रंथि नहीं, दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि। और इसका रस एक विशेष प्रकार की कोशिकाओं से स्रावित होता है तथा क्षारीय होता है, यानी कि बीटा इंसुलिन की बात हो रही है। और ये हो जाएगा आपका अग्नाशय। पहला क्या होता है, सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? यकृत। लेकिन यहाँ पूछ रहा है दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि, तो वो होता है आपका अग्नाशय, जहां से आपका हार्मोन भी सीक्रेट होता है और एंजाइम भी सीक्रेट होता है, यानी बाह्यस्रावी अंतःस्रावी दोनों ही विशेषताएं इसमें देखने को मिलती हैं आपकी। और ये हमारा लास्ट प्रश्न होगा आज की क्लास का। सामान्य मानव के संदर्भ में कथनों पर विचार करना है। एचसीएल की मौजूदगी की अनुक्रिया के रूप में गृहिणी से सिक्रेटिन उत्पन्न होता है। वसी अम्लों की मौजूदगी की अनुक्रिया के रूप में क्षुद्रांत से एस्ट्रोगेस्ट्रॉन उत्पन्न होता है। तो दोनों ही बातें यहाँ पर सही है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा इसका सही उत्तर। अब हमारा अगला टॉपिक शुरू होगा विटामिन और पोषण। तो हमने कंकाल तंत्र पढ़ लिया, पाचन तंत्र पढ़ लिया। अब इसके अंतर्गत जो हमने भोजन को तोड़ा है उस भोजन से हमें कौन-कौन सी विटामिन मिलेंगी, कौन-कौन से पोषण मिलेंगे जिससे हमारी बॉडी हेल्दी रहेगी, तो ये सभी चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे अगली क्लास में। तो मिलते हैं अगली क्लास में। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना। PDF के लिए आप लोग WhatsApp मैसेज कर सकते हो, वहाँ पे नंबर दिया हुआ है नीचे, तो वहाँ पर आप इसको WhatsApp पे मैसेज करके PDF के लिए बात कर सकते हैं। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, लव यू ऑल।